नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, अभी जो ये शिक्षा विभाग के द्वारा जो भी शिक्षा सेवक की भर्ती होती है, जिसको पहले आप टोला सेवक के नाम से जानते हैं, उन पदों पर जो है भर्ती यहाँ पे निकाल दी गई है और जून के अंत तक जो है भर्ती प्रक्रिया कराने जाने के लिए जो है अनुरोध यहाँ पे किया गया है। ऐसे में अगर आप भी शिक्षा सेवक के पदों पे भर्ती होना चाहते हैं, क्योंकि बिहार के जो है अलग अलग ज़िलों में जहाँ भी सीट खाली है, जहाँ पे शिक्षा सेवक काम नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे जो है पूरी तरह से भर्ती यहाँ पे कराई जाएगी। तो इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं, क्योंकि ये जो है बहुत ही अच्छा एक पोस्ट होता है और आप अपने टोले में ही रह के काम करते हैं, जिसमें आपको अच्छा खासा सैलरी भी देखने को मिलता है और किसी प्रकार की कोई भी आपका एग्जाम इसमें नहीं होता है। पूरी जानकारी हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे कि कौन लोग फॉर्म को भरेंगे, किस तरह से फॉर्म को भरेंगे, किस तरह से सिलेक्शन होगा और साथ ही साथ आपको कितना सैलरी मिलेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होनी चाहिए और शिक्षा सेवक का जो काम है वो काम क्या होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो उसका लिंक नीचे दिया गया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरे पास जो हिंदुस्तान का पेपर का कटिंग है, जो कि आज का ही पेपर को उठाकर आप चेकआउट करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि इसको हमने टेलीग्राम व्हाट्सएप पे भेज दिया हुआ है, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें बोला गया है कि राज्य में पच्चीस सौ अठहत्तर जो शिक्षा सेवक है ना, उनकी यहाँ पे भर्ती होने जा रही है। तो राज्य का मतलब क्या हो गया कि जो भी ज़िले हैं ना, जहाँ पे पोस्ट खाली होगा, ऐसा नहीं है कि आपके पंचायत में पोस्ट खाली नहीं होगा फिर भी भर्ती हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जहाँ पे पोस्ट खाली होगा वहीं पे भर्ती होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। देखिए, जो भी महादलित टोला होता है ना, वहीं पे आपको काम करना होता है। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग हम बात करें तो अगर आपने टेंथ पास कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। कैटेगरी की हम बात करें तो अगर आप महादलित हैं, दलित हैं, अल्पसंख्यक है, अति पिछड़ा हैं, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। जब भी फॉर्म निकाला जाता है ना, उसमें जो भी जाति बहुलता है उसको दी जाती है, उसके भी यहाँ पे ही आपको फॉर्म को भरना होता है। नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना होगा वो भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये जो है इसका कुछ बेसिक क्वालिफिकेशन होता है जिसको आपको फुलफिल करना होता है और जिस पंचायत वार्ड से भर्ती आई हुई है वहीं के आपका जो है स्थायी निवासी भी होना जरूरी होता है। इन बातों को ध्यान रखेंगे। इन्होंने बताया हुआ है कि नालंदा में जो है इक्यासी यहाँ पे पोस्ट जो है खाली पड़े हुए हैं, तो वहाँ पे नालंदा में लगभग जो है इक्यासी जो उत्थान केंद्र है या फिर तालमी मरकज केंद्र है, वहाँ पे भर्ती शिक्षा सेवकों की होगी। साथ ही साथ पच्चीस सौ अठहत्तर जो भर्ती होगी ना, वो पूरे बिहार में अलग अलग ज़िलों में जहाँ भी पोस्ट खाली होगा वहाँ पे बहाली की जाएगी। इसको लेकर जो जन शिक्षा निदेशक अनिल कुमार ने है वो सभी डीएम को जो है पत्र लिख दिया हुआ है कि हाँ, इसको लेकर जल्द से जल्द जो है बहाली यहाँ पे कराई जाए। साथ ही साथ उन्होंने बताया हुआ है कि जून में ही शिक्षा सेवकों की बहाली प्रक्रिया पूरा कराने का इन्होंने रिक्वेस्ट भी किया हुआ है कि सभी जो डीएम है ना, उनसे अनुरोध कर रहे हैं कि वो जो है जून के अंत तक इन लोगों का जो भर्ती प्रक्रिया है उसको पूरी तरह से करवा लें। इन्होंने बताया हुआ है कि नालंदा जिले के जो उत्थान केंद्र है उसमें चौवन और तालमी मरकज केंद्र में सत्ताईस, और जो भी सूबे के उत्थान केंद्र हैं उसमें चौदह सौ पैंसठ और तालमी मरकज केंद्र ग्यारह सौ तेरह शिक्षा सेवकों की बहाली की जानी है। यानी कि आप यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो नालंदा है उसमें उत्थान केंद्र के लिए चौवन पदों पे भर्ती होगी और तालमी मरकज में सत्ताईस पदों पे आपका भर्ती होगी। मतलब कि ये जो भर्ती आपका होने जा रही है वो तालमी मरकज में जो है अल्पसंख्यक फॉर्म भरेंगे और उत्थान केंद्र में जो भी महादलित है और अति पिछड़ा है वो यहाँ पे फॉर्म को भरता है। बाकी पूरे सूबे की हम बात करें, पूरे अलग अलग ज़िलों की बात करें तो उत्थान केंद्र देखेंगे तो चौदह सौ जो है पैंसठ यहाँ पे केंद्र में आपका भर्ती होगा और तालमी मरकज का जो है ग्यारह सौ तेरह यहाँ पे जो पोस्ट है वो रखे गए हैं, जिसके अंतर्गत आपको फॉर्म को भरना होगा और आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। नालंदा जिले के उत्थान केंद्र में चार सौ जो अड़तालीस पहले से जो है लोग काम कर रहे हैं और तालमी मरकज़ की बात करें तो लगभग एक से एक शिक्षा सेवक जो है पहले से काम कर रहे हैं। जबकि हम पूरे बिहार की बात करें तो जो भी उत्थान केंद्र होता है उसमें अठारह हज़ार चार सौ सड़सठ और तालमी मरकज़ केंद्र में आठ हज़ार अंठावन शिक्षा सेवक पहले से काम कर रहे हैं। तो ये जो एक कुछ डेटा है जो मैं आपको बताया, पहले से भी बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नया भर्ती है, बहुत बार भर्ती आता है, भर्ती होता है और बहुत सारे लोग यहाँ पे काम भी करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि निदेशक ने डीएम को भेजे गए पत्र में कहा है कि महादलित, दलित व अल्पसंख्यक अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना। देखिए, अक्षर आंचल योजना जो चलाया गया है ना, वो महादलित, दलित, अल्पसंख्यक और जो भी अति पिछड़ा है उसके लिए चलाया गया है। इसके तहत करना क्या होता है कि जो भी महादलित समाज से जो लोग आते हैं, अति पिछड़ा से आते हैं, उनके जो भी बच्चे होते हैं ना, उनको पढ़ने से जोड़ना, मतलब कि उनको जो है पहले कोचिंग करवाना, फिर उनको स्कूल भेजने की जिम्मेवारी जो है शिक्षा सेवक के पास होती है। तो इसी के तहत जो है आपका भर्ती यहाँ पे होने जा रही है, ठीक है। इन्होंने बताया हुआ है कि तालमी मरकज केंद्र में शिक्षा सेवकों के रिक्त पदों पर शिक्षा सेवक के चयन की प्रक्रिया पूरी कराई गई थी। कई जिलों में शिक्षा सेवक का चयन कर उनको ट्रेनिंग भी करा लिया गया था, लेकिन लोकसभा चुनाव के लिए आदर्श आचार संहिता लागू हो जाने के कारण कई जिलों में शिक्षा सेवक के जो चयन प्रक्रिया है पूरा नहीं हो सकी थी। देखिए, इससे पहले भी 2023 में भर्ती आया हुआ था, लेकिन उसमें क्या हुआ है कि जो आदर्श आचार संहिता है वो लग गया, जिसके बाद से भर्ती नहीं हो पाई। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के आदेश पर चुनाव आचार संहिता समाप्त होने पर तत्काल रिक्त पदों के विरुद्ध चयन प्रक्रिया शुरू कराने का जो है आदेश यहाँ पे दिया गया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अभी जो आदर्श आचार संहिता खत्म हो गया है, तो अब यहाँ पे आपका जो भर्ती है ना जून के लास्ट तक कराए जाने की बात यहाँ पे कही जा रही है। थोड़ा सा हम इनके कार्य के बारे में समझेंगे कि जो भी शिक्षा सेवक के पदों पर भर्ती होंगे उनका कार्य क्या होगा। तो कार्य की हम बात करें तो देखिए, जो भी अक्षर आंचल योजना होता है ना, उसके तहत जो भी दलित टोले में बच्चे होते हैं उनका 25 बच्चों का जो है ग्रुप बनाएंगे और स्कूल जाने से पहले एक या दो घंटे का कोचिंग आपको करवाना होगा। जैसे कि आप देख रहे होंगे आपके गांव में टोला सेवक जो शिक्षा सेवक है वो होंगे, तो यही काम करते हैं कि जो भी महादलित टोला होता है उसमें 25 बच्चों का जो है ग्रुप बनता है और उनको जो है स्कूल जाने से पहले ट्रेनिंग सॉरी कोचिंग दी जाती है और स्कूल भेजने की जिम्मेवारी इन्हीं के पास होती है, ठीक है। मान लीजिए कोई बच्चा स्कूल नहीं जा रहा है तो उसको देख रेख करना कि भाई क्यों नहीं जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है, उसको जो है स्कूल भेजने का भी जिम्मेवारी इन्हीं के पास होता है। साथ ही साथ जो भी अनपढ़ महिलाएं होती हैं उनको पढ़ाने का, उनको साक्षर बनाने का भी दायित्व जो है इनके पास ही होता है। तो ये जो है शिक्षा सेवक का काम होता है जो कि आप अपने टोले में रह के करते हैं और बहुत ही अच्छा पोस्ट होता है। सैलरी की हम बात करें तो 10 से लेकर बारह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये तक जो है सैलरी इनको दे, देखने को मिलता है और पूरी तरह से जो आपका सबइंदा ये जॉब होता है, ठीक है। चयन प्रक्रिया की हम बात करें तो फॉर्म को भरेंगे, जो भी आपका मैट्रिक का अंक होगा उसके बिहाफ पे आपको जो है सिलेक्ट किया जाएगा और आपको जो है भर्ती कराई जाएगी। कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना होता है और ना ही किसी प्रकार की कोई एग्जाम होती है। अब आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि इसके लिए हम फॉर्म कैसे भरेंगे, तो देखिए फॉर्म भरने का जो तरीका है ना वो अलग-अलग ज़िले का जो है अलग-अलग हो सकता है। इससे पहले 2023 में जो भर्ती आया हुआ था उसमें जो है स्कूल के जो हेडमास्टर थे उनके माध्यम से आपका भर्ती कराया जा रहा था। जैसे मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था कि अलग-अलग ज़िलों से नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है और उसके माध्यम से ही आपको फॉर्म को भरना है। तो इस बार भी क्या होगा कि जो भी ज़िले का ऑफिशियल पोर्टल है एनआईसी वाला, उसके माध्यम से ही आपका भर्ती प्रक्रिया की पूरी जानकारी नोटिफिकेशन के माध्यम से आएगा, जिसके माध्यम से आपको फॉर्म को भरना होगा। तो एक बार आप अपने ज़िले का जो नाम है कमेंट्स में कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप जो है कौन से ज़िले के अंतर्गत आते हैं। कभी भी भर्ती आएगा तो आपके ज़िले के रिगार्डिंग हम वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है कि सबसे पहले सर्च करना है easy to net dot com, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे सभी इन्फॉर्मेशन आपको आसानी से मिल जाता है। तो इसको आप अपने कंप्यूटर के ब्राउजर में या फिर मोबाइल में सर्च कर सकते हैं easy to net dot com और इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे जो भी लाइव अपडेट है ना, इसमें देखेंगे bihar Shiksha Sevak Bharti 2024 का जो है लिंक मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, कि आपका जो है पच्चीस सौ अठहत्तर पोस्ट है और ये जो है देख सकते हैं कि अठारह से लेकर पैंतालीस साल के बीच में आपका उम्र है, मैट्रिक पास है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि मैट्रिक पास ही कम से कम इसका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है होता है वो होता है और इसमें मैट्रिक के अंक पे ही आपका मेरिट बनता है, ठीक है। बाकी नीचे आएंगे तो इससे रिलेवेंट जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा और जो भी आपका पेपर नोटिस है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और अप्लाई करना चाहते हैं, देखिए कई बार क्या होता है कि आपको जो है अप्लाई करना होता है, अपने ज़िले का जो जानकारी है वो चेक करना होता है कि आपके ज़िले में जो भर्ती है वो आई है कि नहीं आई है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे Official Notification का जो अ, अ, बटन दिया गया इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो बिहार के जितने भी ज़िले हैं उन सभी का जो एनआईसी वाला पोर्टल है ना आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सपोज करिए कि आप जो है भागलपुर या फिर भोजपुर या फिर बक्सर जिस भी ज़िले से आते हैं, एक बार कमेंट भी नाम अपना बता दीजिएगा, उस ज़िले पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि उसके पोर्टल पे आपको जाना होगा और नोटिस का आपको बटन मिलता है, जहाँ पे रिक्रूटमेंट का जो एक बटन मिलता है, इस पे आपको क्लिक करना होता है, ठीक है।
क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी रिक्रूटमेंट आई होगी, भर्ती आई होगी, शिक्षा सेवक हो गया या फिर किसी प्रकार की भर्ती हो गया, तो यहाँ पे आप उसको चेकआउट कर सकते हैं और यहीं से नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद उसमें जो भी जाति बहुलता मेंशन होगा, जो भी वार्ड मेंशन होगा, वहाँ से आप आते हैं, जाति को फुलफिल करते हैं तो फॉर्म को भरेंगे। फॉर्म भरने का जो प्रक्रिया होता है, प्रखंडवार हो सकता है, जिलावार हो सकता है, या फिर आपके आसपास के जो भी स्कूल होता है उसके हेडमास्टर के थ्रू हो सकता है, ठीक है। तो जैसे ही अलग अलग जिलों के द्वारा नोटिफिकेशन रिलीज होना शुरू हो जाता है, ठीक है, जानकारी आना शुरू हो जाता है, तो आप यहाँ पे आकर वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अलग अलग जिलों का हमने जो है लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे नोटिस और रिक्रूटमेंट के सेक्शन पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अभी जो है इसके बारे में जानकारी आ गई है, कुछ दिनों के बाद जो है नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, क्योंकि जून से जून के लास्ट तक जो है भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से करा ली जाएगी। तो मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। और अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर जो व्हाट्सएप चैनल हमने बनाया हुआ है वहाँ पे नहीं फॉलो किया हुआ है तो वहाँ भी जाकर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि किसी प्रकार की जो छोटा मोटा अपडेट होता है वहाँ पे हम शेयर करने की कोशिश करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।